स्लैब का जो रेनफोर्समेंट होता है, जो सरिया हम बांधते हैं बीम में, कॉलम में, अगर आप घर बना रहे हैं तो घर बनाते समय छत में जो सरिया प्रोवाइड किया जाता है एंड बीम में जो सरिया प्रोवाइड किया जाता है तो उसमें जो गलतियाँ होती हैं वो ध्यान नहीं दिया जाता है, क्योंकि वहाँ पे ना तो ओनर होता है, जस्ट मिस्त्री के भरोसे ही वो छोड़ दिया जाता है। मिस्त्री से बोल दिया जाता है ये सरिया बांधना है या बस अब काम हो जाता है। तो हमेशा जब भी आप छत बंधवाए तो एक बार ज़रूर चेक कर लेना चाहिए। अगर आप सिविल इंजीनियर है तो ये वीडियो आपके लिए भी है, अगर आप फ्रेशर है तो इसके लिए भी है, अगर आप अपना घर बनवा रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। जो जो गलती होती है मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ जो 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 हो रहा है। आ, सबसे पहले जो यहाँ पे आपने देखा होगा कि जो कंसील्ड बीम होता है, कंसील्ड बीम आपने देखा होगा जो कंसील्ड लगा हुआ है, आ, लाइट के लिए जो छज्जे में यूज़ की जाती है, फिर स्टेयर केस के लैंडिंग में यूज़ किया जाता है, कंसील्ड में देखा होगा आपने कि ये बाई जो अपने कंडक्टिंग पाइप जो प्रोवाइड किया हुआ है, ये रेनफोर्समेंट के नीचे चलने से या फुरने से ये डाउन हो चुका है। और इसका जो सभी जो कंडक्टिंग जो हॉल्स हैं ये अप डाउन की वजह से भी हुआ है एंड इसकी जो हाइट है उसकी वजह से भी हो चुका है। तो कंसील्ड खरीदते समय भी आपको ये ध्यान देना है कि जिसको हॉल्स है वो प्रॉपर होने चाहिए और इसकी हाइट है वो भी आपको ध्यान देना चाहिए, कम से कम आपकी तीन इंची हो या फिर स्लैब के अकॉर्डिंग लिया जाता है। ठीक है, एक तो ये कंसील्ड का हो गया कि ये इसमें बाइंडिंग जब भी वो वायर के प्रोवाइड किया जाएगा तो उसमें वो ध्यान नहीं देगा कि ये कैसे मिस्टेक हो गई हो, तो उसको तब ये प्रोवाइड नहीं तार वायर इसके अंदर से नहीं जाएगा तो उसको ये स्लैब काटनी पड़ेगी। तो इस तरह से फिर वाल के अंदर तो इसमें कॉस्ट बढ़ जाएगा। दूसरा, अगर आप बालकोनी बनवा रहे हैं, जैसे कि छज्जा है तो छज्जा बनाते समय तो उसका लेवल एक हो जाता है, बट लेकिन अगर आप बालकोनी बना रहे हैं, ठीक है, जो यहाँ पे बालकोनी का जो मेन रेनफोर्समेंट है बॉटम का जो गया हुआ है वो तीन इंची मैक्सिमम या दो इंची डाउन गया, क्योंकि बालकोनी में क्या करते हैं कि वो पानी बा, बालकोनी का पानी कमरे के अंदर ना जाए इसलिए वो डाउन रख लेते हैं। तो इस बेस पे ये दो इंची डाउन है। तो इस बेस पे क्या किया है कि जो रेनफोर्समेंट है टोटल बॉटम का भी क्रैंक कर दिया है एंड टॉप का भी क्रैंक कर दिया है। छज्जा के अंदर जो बालकनी में जो कैंटिलीवर होता है उसके जो अंदर जो टेंशन होता है वो टॉप के अंदर होता है और बॉटम में कंप्रेशन होता है। वहीं पे हम इसकी बात करते हैं तो स्लैब के अंदर जो दोनों सपोर्ट होता है तो उसमें बॉटम का जो सरिया टेंशन में होता है। टेंशन मेंबर कौन सा होता है, जब बीम बीम होता है, स्लैब होता है टेंशन एंड कंप्रेशन मेंबर आपके जैसे कॉलम हो गया तो कंप्रेशन मेंबर हो गया। कंप्रेशन मतलब दोनों तरफ से दबाव आना और टेंशन मतलब दोनों तरफ से खिंचावट आना। ठीक है, ये फिक्स है, ये फिक्स है, तो ये स्लैब पर लोड पड़ेगा तो ये टेंशन होगा, तो ये क्या होगा, लेंथ बढ़ेगी, और जिसकी लेंथ घटती है वो कंप्रेशन होगा, जिसकी लेंथ बढ़ेगी तो वो आपका टेंशन हो जाएगा। ठीक है, जैसे बोलते हैं किसी इंसान को टेंशन हो गई तो उसकी क्या बोलते हैं, रुकावटें बढ़ रही है।
चलो यहाँ पे जैसे कि दो इंची डाउन है तो इस बेस पे क्या होगा, टॉप बॉटम का रेनफोर्समेंट भी डाउन हो चुका है टॉप का। अगर ये एक ही लेवल में रहता है तो तो बेस्ट है। ये क्रैंक वहाँ प्रोवाइड किया जाता है जहाँ पे हम bent up bar one way and two way slab में दिया जाता है। वो जो इसकी स्पैन होता है और जो एंड सपोर्ट को, ताकि जो बैंड होता है वो बैंड इस ज़्यादा लोड आने की वजह से ज़्यादा बैंड यहाँ पे होगा, पर लेकिन बैंड का जो इफेक्ट होगा वो यहाँ से स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगा एंड सपोर्ट से। तो इसीलिए यहाँ पे क्रैंक बार दिया जाता है, ठीक है। तो क्रैंक बार दे सकते हैं या फिर टॉप एक्स्ट्रा बार दे देते हैं, जैसे कल्टेनमेंट बार, जैसे कि यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है containment bar, top extra bar, ठीक है। जैसे बीम के अंदर दिया जाता है top extra and bottom extra, तो वो एंड सपोर्ट भी दिया जाता है स्लैब के एंड बीम पे, ताकि वो एंड सपोर्ट को रजिस्ट कर सके, ताकि जो लोड बीच में आता है तो वो यहाँ से बैंड होना या फेल होना रुक सके। तो इसीलिए अगर आप छज्जा बना रहे हैं या फिर डाउन रख रहे हैं तो उस कंडीशन में आप जैसे कि यहाँ पे एक चिमटा लगा के पूरा एक चिमटा भी डाल सकते हैं, ऐसे पूरा बना के। स्लैब की इसके स्पैन ज़्यादा है तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें बॉटम का रेनफोर्समेंट टॉप में कर सकते हैं एंड जो छज्जे का बॉटम का रेनफोर्समेंट आएगा वो उसको एल बना के बीम में प्रोवाइड कर सकते हो। उसके लिए आपको बीच में भी एक बाइंडर यूज किया जाएगा ताकि वो बैंड छज्जे पर रजिस्ट कर सके, ठीक है। दोनों साइड में बीम प्रोवाइड जरूर करें, जैसे कि यहाँ पे यानी यहाँ पे बीम प्रोवाइड किया गया है क्योंकि इसकी जो स्पैन है, चौड़ाई है वो ज़्यादा है, इस बेस पे आप यहाँ पे छज्जा लटक बीम यूज करें, ठीक है। या फिर आप टेपर्ड बीम यूज कर सकते हैं, टेपर्ड बीम में भी रजिस्ट प्रॉपरली सपोर्ट ले लेगा, ठीक है। जैसे कि छज्जे में भी टेपर्ड यूज कर सकते हैं आप, जैसे कि यहाँ पे थिकनेस पाँच इंची कर सकते हो एंड टॉप में चार इंची यूज कर सकते हैं, ठीक है। वहीं पे आपको और गलती मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, जैसे कि इसकी स्पेसिंग, जैसे कि ये बाइंडर आप देख सकते हैं किस तरह से ये बाइंडर यूज किया हुआ है। सबसे मेन जो रेनफोर्समेंट होता है, मेन बार का जो यूज़ होता है और उसमें जो हम एक्स्ट्रा हम जो क्रॉस बार यूज करते हैं वो तो मेन स्पेसर बार की प्रॉपर को प्रॉपर इसको बना के रखता है स्पेसिंग, ठीक है। दूसरा ये यूज़ करता है कि जो मेन सबसे ज़्यादा लोड आता है शॉर्टर स्पैन पे आता है, उसको रजिस्ट करने के लिए हम क्रॉस बार यूज़ करते हैं और मेन बार की स्पेसिंग प्रॉपर रखने के लिए भी इसको यूज़ किया जाता है। तो इसी बेस पे इसकी स्पेसिंग प्रॉपर होनी चाहिए ताकि जो इफ़ेक्ट है, जो कि जो बॉन्ड कंक्रीट के साथ वो बॉन्ड होता है वो प्रॉपर हो सके, तो इसलिए इसकी स्पेसिंग प्रॉपर होनी चाहिए। उसके बाद जो मिस्टेक्स हैं होती हैं वो कवर ब्लॉक होता है। अगर आप कवर ब्लॉक यूज़ नहीं करेंगे तो जो रेनफोर्समेंट का सबसे मेन एडवांटेज होता है वो होता है बॉन्ड बॉन्ड का। तो सरिया हम कंक्रीट के अंदर प्रोवाइड क्यों यूज करते हैं? एक कंक्रीट भी खुद के अंदर एक अच्छा टेंसर, एक अच्छा कंप्रेशन मेंबर है कंक्रीट भी, उसको स्टील हम बीच में उसमें यूज कर देंगे तो उसका जो टेंशन रेजिस्टेंस है उसको बढ़ा देगा। तो इसी बेस पर अगर कोई कंक्रीट लेंगे तो उसके ऊपर अच्छे से दबाव करेंगे, जैसे कि कवर कंक्रीट क्यूब को हम टेस्ट करते हैं तो उसकी स्ट्रेंथ को टेस्ट करते हैं। वहीं पे हम बीम की, बीम का भी लोड टेस्ट किया जाता है। उसके अंदर अगर बीम को ही टेस्ट करेंगे तो वो आसानी से इफेक्ट कर लेगा। अगर उसमें आप सरिया यूज कर देंगे तो बैंड आने पे वो ज़्यादा इफेक्ट बहुत ही कम टेंशन लेगा, ठीक है, मतलब लोड ज़्यादा लेगा इस बेस पे। तो इसीलिए स्लैब एंड बीम में कॉलम के अंदर सरिया यूज़ किया जाता है उसकी टेंसाइल रेनफोर्समेंट को बढ़ाने के लिए। इसलिए हम स्लैब के अंदर ये सरिया यूज करते हैं ताकि इसकी जो स्लैब है, कंक्रीट है, उसकी जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है बढ़ा सके, ठीक है। तो कंक्रीट कंक्रीट जैसे कि हम कंक्रीट को भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन सरिया को भी यूज़ कर सकते हैं, उसकी जो कॉस्ट है उसको कम कर देता है सरिया कंक्रीट के। तो इसी बेस पर सरिया को यूज़ करें, कम से कम भी कवर ब्लॉक इसमें ट्वेंटी फाइव एम का होना चाहिए, ठीक है। ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव एम का ले सकते हैं, डिपेंड करता है थिकनेस पे। तो कम से कम आपको ट्वेंटी एम एम का कवर ब्लॉक यूज़ करना चाहिए। लेकिन यहाँ पे कवर ब्लॉक क्या यूज हुआ है, ओनली टेन एम एम का। क्या किया है, कवर ब्लॉक की कॉस्ट को बचाने के लिए एक पत्थर का यूज कर दिया गया जिसकी जो थिकनेस है ओनली टेन एम एम है। वो भी कहीं कहीं पे लगा हुआ है, कहीं पे नहीं है, इस वजह से सेटरिंग पे चिपक चुका है। और कंक्रीट हम कास्टिंग करेंगे तो वो सरिया क्या हुआ, बिल्कुल बॉटम में चले गया। तो इसकी जो टेंसाइल इन्फोर्समेंट बिल्कुल कम हो गई है, ख़त्म हो गई है। और इन फ्यूचर में इस पर लोड आएगा तो वो स्लैब नब्बे परसेंट फेल हो जाएगी। तो इसी बेस पर हमेशा यूज करें, कवर ब्लॉक जगह जगह पे यूज़ होना चाहिए। आपका जो जाल है वो सेटरिंग से उठा ज़रूर होना चाहिए, कम से कम ट्वेंटी एम एम। अगर आप कवर ब्लॉक नहीं खरीद सकते हैं तो कंक्रीट के आप साइड पे ही बना लीजिए, ठीक है। तो या फिर मार्केट से कहीं पे भी आप कोटा स्टोन होता है, कोटा पत्थर होता है, वो टुकड़े पड़े रहते हैं, तो पत्थर के वहाँ से आप कोटा स्टोन भी खरीद सकते हैं, वो भी आपको चीपेस्ट रेट पड़ेगा। तो ये कवर ब्लॉक बहुत ज़रूरी रहता है, ठीक है। तो कवर ब्लॉक रेडीमेड भी मिल जाते हैं, वहाँ पे भी आप परचेज़ कर सकते हो, पीवीसी एंड कंक्रीट के भी यूज आते हैं। तो उसके बाद जो मिस्टेक्स होती है, जैसे कि बीम में देख सकते हो, कहीं पे बीम बिल्कुल ये सीयर कर गया, ये पहले से ही सीयर कर गया बीम। तो ये क्या हुआ कि बीम पूरा फेल हो गया। डाउन करते टाइम समय देखना कि रिंग्स पूरा बैंड हो गया, ठीक है। तो बीम रिंग्स हम प्रोवाइड करते हैं इसकी जो टेंसाइल रिइंफोर्समेंट को बढ़ाने के लिए, प्लस बेंडिंग मोमेंट को रजिस्ट करने के लिए इसमें रिंग्स प्रोवाइड ज़रूर होने चाहिए। पर लेकिन इसकी स्पेसिंग है ना बहुत ज़्यादा हो चुकी है, देखो कितनी स्पेसिंग ज़्यादा बढ़ा दी है इसमें, कम से कम आपकी इसमें आठ इंची से ज़्यादा स्पेसिंग ना रखें। और सपोर्ट एंड सपोर्ट जैसे कॉलम होता है ना, उसके पास में कम से कम स्पेसिंग कम रख दे और यहाँ पे आप बढ़ा सकते हैं। उसके बाद ये हुक्स, ये जो हुक होते हैं ये भी अल्टरनेट होने चाहिए, एक हुक यहाँ पे होता है तो दूसरा हुक यहाँ पे कर सकते हैं आप। ये मिस्टेक्स होती हैं। उसके बाद सबसे ज़्यादा मिस्टेक्स होती है कॉलम के अंदर। जब भी आप बीम प्रोवाइड करते हैं तो आपने देखा होगा जो ये सरिया है ये बीम बांधते समय क्या होगा, ये अंदर चले गया है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो बॉटम का जो सरिया है बीम का, ये आपका बाहर आया हुआ है, एंड जो ये बीच वाला जो सरिया है बीम का वो यहाँ से निकलता हुआ ये सरिया के बाहर से आ गया कॉलम के। तो इस वजह से क्या हुआ, ये सरिया हमारा अंदर चले गया। तो ये बीम प्रोवाइड करते समय ये भी मिस्त्री ने मिस्टेक कर दिया, तो इसको वो आप ध्यान रखें कि ये जो कॉलम है ये पर प्रॉपर सरिया है। तो अब क्या करेगा, कॉल सरिया वाला यहाँ पे अलग से एक एक्स्ट्रा सरिया खड़ा करेगा, तब जाके इसमें यूज़ होगा, तो उसकी स्ट्रेंथ यहाँ पे घट जाएगी, ठीक है। तो ये भी यूज़ करें। और उसके बाद सबसे बेस्ट रहता है कि इसमें जैसे कि सरिया हो चुका है तो यहाँ पे एक मास्टर रिंग प्रोवाइड कर दे बॉटम में इसके पास में ही, ताकि उसके पास इसकी जो स्पेसिंग होती है सरिया की प्रॉपर बनी रहे और स्लैब कास्टिंग होने।